तो बिग बॉस लाइफ फीड में आपको बता दू कि सल्मान खान के नाम को लेकर कैसे घरवाले खेलते हैं गंदा गेम इस बात पर MC स्टैंड को आया गुसा MC स्टैंड का फूटा सभी घरवालों पर गुसा आये जानते हैं MC स्टैंड की नाराजगी की वज़ा क्या है खान के नाम पर खेल जाते हैं खासतो और विकेंड के वार की तैयारी ऐसे करते हैं जैसे यही हीरो बनने वाले हैं वीकेंड के वार पर ऐसे में अकसर कोई भी मुद्दा उठता है, उसमें जब एक इंसान नाराज की और गुस्से में काफी कुछ बोल जाता है, ऐसे में उसके सामने वाला इंसान जो है, उसके एक वर्ड को पकड़ कर बड़ा मुद्दा बना बैठता है, ये तक कह देता है कि देखिए आप जिसके बड़े फै नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है, लेकिन वो मुद्दा बना लेते हैं, उसी वर्ड को पकड़ कर उन्हें टॉपिक मिल जाती है, लोगों को बदनाम करने की, तो यहां पर जो तिल का तार बनाते हैं मुद्दे को उस पर MC स्टैन का फूटा है गुस्सा, अला कि MC स्टैन के तो यहां कि घूएे वो तो तो अनुम स्टैन asks, लेकिन वर्ड को पकड़ कर नाराज फूटी है, तो यहां सिठेन करते हैं, तो यहां सम्डा करों पर राकिन दूद deriv अनुम्र हीआ है, को तो लेकिन बद मुद्दा काहती है, तो यहां रिख नंग पर तो अनुमतुत कर ग निम्रिद बैट कर, डिस्कुशन्स कर रहे हैं, बाते कर रहे हैं कि कैसे बिग बॉस के घर के अंदर तिल का तार बनता है किसी भी मुद्दे पर. आप बताएं कि स्टैन की बातों पर और स्टैन के इस नाराजगी पर आप कितने सहमत हैं. कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं. तिल दें, स्टे तून तो आर चैनल.